Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आइए देखते हैं, एक कंसेप्ट पर बात करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं condition of tangent for a parabola. Okay, condition of tangent for a parabola. तो हमारे पास यदि कोई parabola है y square equals to four a x, आप सभी जानते हैं कि y square equal to four a x एक स्टैंडर्ड parabola है, और अगर कोई लाइन इसको टच कर रही है और उस लाइन का इक्वेशन है y is equal to m x plus c. Okay, अगर कोई लाइन इसको टच कर रही है y is equal to m x plus c, तो कंडीशन क्या बनेगी टच करने के लिए? अगर ये लाइन इस पर टेंजेंट है तो कंडीशन फॉर टेंजेंसी क्या हुआ करती है? C equals to a upon m। ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी होती है। इस तरीके से जो इक्वेशन होता है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, वो क्या बनता है? Y equal to m x plus c था, और आप जान चुके हैं कि m x plus c की वैल्यू कितनी आ चुकी है, a upon m। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बनता है m x plus a by m। ये इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बनेगा y is equal to m x plus a by m, ये बनेगा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। चलिए अब आइए और एक बात और बताते हैं इस पर, इस पर एक कंडीशन और अप्लाई होगी, उसको देखते हैं। ओके, आप देखते हैं coordinate of touch point. Okay, coordinate of point of contact. Okay, point of contact के कोऑर्डिनेट देखते हैं। यदि आपके पास में कोई parabola है, parabola की इक्वेशन क्या दी गई है, y is equal equal to four a x. Okay, और यहाँ पर इस पे कोई टेंजेंट जो है इसको टच करके इस तरीके से जा रही है, तो इस पॉइंट पर जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बनेंगे, <clears throat> ओके, इस पॉइंट पर जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बनेंगे, याद रखिए उनको आपको याद रखना पड़ेगा, a upon m square comma two a by m. Okay, क्या होते हैं एक बार फिर से बोल दीजिए, a upon m square, point of contact क्या होते हैं, a upon m square and two a by m. Condition of tangent मैंने बता दी है कि अगर कोई line, suppose this line equal to y equal to m x plus c है, तो अगर ये लाइन टच कर रही है तो इसकी कंडीशन क्या है, टच करने के लिए जो c होगा c equals to a upon m होना चाहिए।
Specifically parabola y square equal to four x के लिए। और अगर <clears throat> टच पॉइंट निकालेंगे तो टच पॉइंट क्या होंगे? टच पॉइंट होंगे a upon m square comma two a by m. तो आप इसको सिंपली सॉल्व करके भी निकाल सकते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, मगर इससे काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिल जाएगी। आप a m upon m square and two a by m से बहुत आसान से आपका आंसर आ जाएगा। चलिए आइए इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही सिंपल सा। देखिए क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन है a line x minus y plus two equal to zero. एक लाइन है वो एक parabola को टच कर रही है। parabola का इक्वेशन है x y square equal to eight x, y square equal to eight x, और इसको एक लाइन टच करते हुए निकल रही है, ओके, यहाँ पे। और इस लाइन का इक्वेशन क्या है, x minus y plus two equal to zero. आपको बताना है कि इस टच पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या दिए गए हैं। तो देखिए चार ऑप्शंस आपके सामने दिए रहेंगे। तो एक तरीका तो ये है कि आप चारों को पुट करके देख लीजिए <clears throat> कि चारों में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो parabola को भी सेटिस्फाई कर रहा है, जो लाइन को भी सेटिस्फाई कर रहा है। एक तरीका तो ये है। बट अगर आप समय कम लगाना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि टच पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं, a upon m square and two a by m. तो सबसे पहले यहाँ लाइन से y equal to m x plus c की फॉर्म में लिख करके और फोर ए एक्स की फॉर्म में लिख करके a और m पता कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए four a is equals to कितना है, एट है। So a is equals to तो आ गया टू, ओके। और लाइन की इक्वेशन यदि आप देखेंगे तो y को राइट साइड प्लेस करेंगे तो x plus two equal to कितना हो गया, y। तो यहाँ पे m की वैल्यू कितनी आ चुकी है, वन। अब देखिए, अब अपन जानते हैं कि जो टच पॉइंट होते हैं या पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं उनको, वो क्या होता है, वो हुआ करते हैं a upon m square and two a by m, a upon m square comma two a by m. चलिए तो बहुत ही अब ईजी हो जाएगा। देखिए ए अपॉन एम स्क्वायर, तो ए कितना आया है टू, अपॉन एम का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन ही हो जाएगा, <clears throat> ओके। एंड uh, दूसरा जो आएगा अपने पास में टू ए बाई एम, तो टू इंटू ए की वैल्यू टू है अपॉन वन, सो आंसर कितना आ जाएगा इसका टू कॉमा फोर। तो आंसर क्या हुआ इसका, two comma four is the correct answer. ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं।